हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा class 11th Hindi, इसके अंदर 2021-22 का जो सेशन है उसमें किस टाइप का पेपर आपका आने वाला है, क्या-क्या चीज़ें आपको प्रिपेयर करनी पड़ेंगी, वो सारी चीज़ें और किस तरीके से आप फास्टली प्रिपेयर कर सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली है। सो, चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। अब यहाँ पे जो है हरियाणा बोर्ड का है, देखो एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना, आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि यहाँ पे ये, ये जो क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन जो है ये 2020-21 का दिख रहा है आपको। एक्चुअली में जो है ना 21-22 के सेशन का है, लेकिन लास्ट ईयर का जो सिलेबस था हिंदी का वो सेम सिलेबस अब की बार भी एज it is चिपका दिया गया है और जो क्वेश्चंस थे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, वो सारी एज it is चिपकाई जा रही हैं आप लोगों को। तो वैसे सिलेबस कम हुआ है, अच्छी बात है, बट हाँ कुछ बुक्स का हुआ है, कुछ का नहीं किया है। सिलेबस का अगर आपको कोई आइडिया नहीं है कि सिलेबस कितना कम हुआ है कितना नहीं कम हुआ है, उसके बारे में हम लास्ट में जिक्र करेंगे। अभी के लिए आप बस इतना समझ लो कि ये जो पेपर डिज़ाइन है 20-21 का आपको वेबसाइट पे मिलेगा, ये ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा हुआ है बाकायदा 21-22, बट वहाँ पे आपको जो डिज़ाइन देखोगे वहाँ पे आपको मिलेगा 20-21 लिखा हुआ, जब पीडीएफ डाउनलोड कर लोगे। अब शुरू करते हैं, यहाँ पे लिखा क्या क्या हुआ है। देखो पहले तो जो है यहाँ पे कुछ सेक्शंस बांटे जा रहे हैं इसके अंदर कि Weightage ऑफ ऑब्जेक्टिव, जो ऑब्जेक्टिव होते हैं यानी कि एमसीक्यूज भी इनको बोला जाता है कि एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन कितने आने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो है यहाँ पे नॉलेज बेस्ड आएंगे, ये जो है लास्ट में मिलेगा के सी ई ए, इनका मतलब क्या होता है। तो पहले हम इन्हीं का मतलब एक बार देख लेते हैं। देखो knowledge of element of language यानी कि बेसिक क्वेश्चन आएंगे, नॉलेज का मतलब है बेसिक आएंगे। फिर सी से कॉम्प्रिहेंसिव टाइप में आएंगे, ई का मतलब एक्सप्रेशन से, ए का मतलब एप्रिसिएशन से, ई मतलब ईजी टाइप, ठीक है। तो S A short answer, V S A very short answer, O का मतलब ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं। ये चीज़ें तो आपको क्लियर हो गई होंगी। मतलब हमें खासा ध्यान रखना है कि देखो जो पैसेज आते हैं, अगर आप पेपर उठा के देख लेना सबसे इजी रहेगा। यहाँ पे ज़्यादा मतलब दिमाग ख़राब करने की ज़रूरत पड़ने नहीं वाली, क्योंकि पेपर उठा के देखना एज it is paper ही मिलेगा, ठीक है। बस थोड़ा सा बदला हुआ मिलता है और कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता सिलेबस के हिसाब से। पेपर को बदल दिया जाता है, डिज़ाइन नहीं बदले जाते पेपर के। अब देखो यहाँ पे जो है आपके मेन पोर्शंस की बात करें, कहाँ से कितना पोर्शन आपका उठने वाला है। क्वेश्चंस आपको पेपर देख के ज़्यादा इजी आइडिया लगेगा कि किस टाइप से पेपर आता है। पेपर का कोई आइडिया नहीं है तो पेपर हमने अपनी वेबसाइट पे दे रखा है, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पे जो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव में आर हो जो है, आर हो का पद्य भाग, यहाँ से बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं, वो तो हर बार ही आते हैं और ये ज़रूर से आपको याद करना है। देखो दो भाग हैं आर हो के अंदर, आर हो भाग एक के अंदर जो है एक पद्य भाग होता है, एक गद्य भाग होता है ना, यानी कि एक में कहानियाँ होती है, एक में व्याख्या वाला पद्य यानी कि व्याख्या वाला पोर्शन, गद्य वाला यानी कहानी वाला पोर्शन। अब यहाँ पे से दोनों में से आपके एमसीक्यूज आएंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चंस देख लो, यहाँ से 13 आने वाले हैं, यहाँ से 13 आने वाले हैं, यानी कि 26 नंबर के तो आपके एमसीक्यू ऐसे बन जाते हैं। देखो जिसको, जिन्होंने चैप्टर पढ़ा है स्टूडेंट्स ने, जिनको अच्छे से आइडिया है चैप्टर में क्या-क्या है, तो उनको तो इजी रहेगा कि 26 नंबर है यार, मज़े में निकल जाएंगे। 26 इतने मुश्किल नहीं आते, इजी ही क्वेश्चंस आते हैं। एक आध क्वेश्चन है जो डिफिकल्ट बेस पे दिया जाता है, बट ज़्यादातर इजी होते हैं। उसके अलावा जो है व्याख्या, जो कि हर बार आती है, व्याख्या जो है आपकी 4 नंबर की होने वाली है, जिसके अंदर आपको इसका प्रसंग लिखना होता है, व्याख्या लिखनी होती है और भाषा शैली लिखनी होती है। यानी कि हर एक पोर्शन जो है ऑलमोस्ट एक एक नंबर जो है अटेन करने वाला है इधर से। तो इसको जो है अगर व्याख्या का आइडिया नहीं है तो तीन चीज़ें ध्यान रखना। पहले आपको जो है प्रसंग लिखना होता है कि ये कौन सा पाठ है, कौन सा, कौन इसका लेखक है, ठीक है। उसमें इतना ही बताना होता है। किताब तो सबको पता है वैसे तो, फिर भी लिख देते हैं कि ये जो है हमारी पाठ्य पुस्तक Aroh भाग 1 से लिया गया है और इसके अंदर जो है ये, ये पा, ये पाठ का नाम है और इसका कवि ये है, बस उसमें तो इतना ही लिखना होता है। उसके बाद में मेन आता है व्याख्या, ट्रांसलेशन जो लिखी जाती है, और व्याख्या के अंदर जो है आपको पूरा जो ट्रांसलेट करना होता है। लास्ट में लिखना पड़ता है इसकी भाषा शैली। भाषा शैली के अंदर जो है कुछ बेसिक पॉइंट होते हैं कि भाषा सरल है, सहज है, है ना, ये बेसिक से पॉइंट है, हर एक में मिलेंगे। उसके अलावा अगर आपको लैंग्वेज टफ लग रही है, देखो दो आइडिया है, आपको आइडिया देता हूँ। अगर आपको जो व्याख्या लिखने के लिए दी जा रही है, अगर वो आपको फील आए, देखो आपने पढ़ा है, आपको फील आ जाएगी वो चीज़। अगर आपको वो लगे कि वो हिंदी जैसी ही है, उसमें मतलब ट्रांसलेशन के लिए कुछ वर्ड्स जो है डिफ़िकल्ट नहीं है, बिल्कुल हिंदी जैसी ही भावनाएं व्यक्त करी गई हैं, तो वो ज़्यादातर जो है आपको खड़ी बोली ही मिलती है, क्योंकि जो कविताएं हैं वो ज़्यादातर आपकी खड़ी बोली में है। अगर खड़ी बोली में नहीं है तो वो जो है प्राचीन भाषा है, ब्रज भाषा, संस्कृत, ये चीज़ें पुरा प्राचीन भाषा उसमें फिर इस्तेमाल की होती है। तो ज़्यादातर जो है देखो ध्यान रखना, खड़ी बोली के बेस पे व्याख्या करना बहुत मुश्किल से आता है। तो उसके अलावा जो कविताएं बची उनकी व्याख्या पर आपको थोड़ा सा ज़्यादा गौर करना। देखो कुछ चैप्टर हटे हैं, उस चीज़ का ध्यान रखना। तो इस चीज़ को देखते हुए आप पाओगे कि लगभग एक दो ही चैप्टर है जिसकी व्याख्या आपको ढंग से पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि खड़ी बोली के बेस पे जो व्याख्या है वो बहुत ही रेयरली पूछी गई है एग्जाम्स में। जो मेन है वो जो है संस्कृत टाइप से की जो होती है, बहुत डिफिकल्ट वर्ड होते हैं, उसमें से ही पूछी जाती है। उसके अलावा उसमें अलंकार वगैरह पूछे जाते हैं, ज़्यादातर में आपको अनुप्रास अलंकार देखने को मिल जाता है। ज़्यादा अलंकार आइडिया है तो लिख देना, नहीं तो अलंकार ऐसे लिख देते हैं कि अनुप्रास अलंकार का बेहतरीन प्रदर्शन किया गया है, ठीक है। अभी देखते हैं उसके अलावा जो है एमसीक्यू, जो दूसरी बुक है आपकी, दूसरी बुक के अंदर से भी एमसीक्यूज आने वाले हैं और नंबर ऑफ क्वेश्चन आएंगे 4 और मार्क्स लेंगे 1। ये क्या, अच्छा एक एक नंबर के, ठीक है, 4 क्वेश्चन आएंगे, मतलब 4 मार्क्स के एमसीक्यूज आपके होने वाले हैं। चैप्टर ज़्यादा हैं, 4 एमसीक्यूज है, पढ़ा होगा तो आ जाएगा, नहीं तो देखो लास्ट ईयर्स में जो है, इससे पहले के ईयर्स थे जब नॉर्मल पेपर हुआ करता था कोरोना काल से पहले, तो उस टाइम पे जो है एमसीक्यूज वगैरह इतने खासे पूछे नहीं जाते थे पेपर्स के अंदर। बट अभी जो है इनका चलन धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है एमसीक्यूज़ का, ताकि आपको ईजी रहे। बाकी अभी तक तो यार हमने भी वेबसाइट के ऊपर लिखे नहीं है क्योंकि पेपर्स में मिले नहीं है, अब अपने पास से भरने का कोई सेंस नहीं बनता। तो आप जो है सिंपल ये रहेगा कि बेसिक बेसिक जो पॉइंट्स हैं उनका ध्यान रखना जब चैप्टर आप पढ़ रहे होते हो। बाकी कोशिश करेंगे अगर मिले कहीं पे तो उनको ऐड अप कर दिया जाएगा वेबसाइट के ऊपर।
उसके अलावा जो है व्याकरण, व्याकरण में से भी एमसीक्यूज आने वाले हैं और वो भी दस, मतलब कि यहाँ पे कुल मिला के देखोगे ना आप, मतलब पेपर नहीं हो रही है ये, सिर्फ यहाँ पे तेरह नंबर, तेरह नंबर बहुविकल्पी, ठीक है, चार नंबर यहाँ पे हो गए, ठीक है, उसके अलावा दस नंबर यहाँ पे हो गए। अगर आपको पास होना है बस एमसीक्यू कर लो, तीस और दस चालीस, चालीस नंबर के तो एमसीक्यू हो गए अस्सी नंबर में से यार, ठीक है, तो बहुत ईजीली आप इसको अटेन कर पाओगे। उसके अलावा कवि परिचय, कवि परिचय जो है ना आप देख लेना, इंपॉर्टेंट कवि परिचय कौन कौन से जो ज़्यादातर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, मतलब मैं दो चार ही होते हैं, उनमें से सिलेबस में से भी हटा दिए गए हैं, तो लिमिटेड ही मिलेंगे वो चीज़ें, ठीक है। तो वो आएंगे जो कि चार नंबर का आएगा आपका जीवन परिचय और एक ही क्वेश्चन आएगा। उसके बाद में प्रश्न उत्तर आएंगे, ये प्रश्न उत्तर है बुक के अंदर से, वितान के अंदर से भी प्रश्न उत्तर आएंगे, और यहाँ पर रचनात्मक प्रश्न आने वाले, मतलब प्रश्न ही है कुल मिला के, तो जो कि दो दो नंबर के, यहाँ पे चार नंबर का क्वेश्चन आएगा, मतलब बड़े क्वेश्चंस आएंगे, वो एक ही आएगा बड़ा, ठीक है ना, वो टेंशन मत लेना। उसके अलावा वितान से जो है दस नंबर का आने वाला है, और अभिव्यक्ति माध्यम से जो है यहाँ पे दस नंबर का इधर से क्वेश्चन आंसर आपके आने वाले हैं। अब ये चीज़ें हैं, बहुत ईजी रहेगा। देखो आपको मैं एक ही चीज़ रिकमेंड करूँगा, कहाँ कहाँ पर आपको ध्यान रखना है अगर आप पेपर कर रहे हो, और पेपर करते टाइम पे किस तरीके से, अगर देखो कुछ स्टूडेंट होते हैं जिनको चाहिए होते हैं अस्सी में से अस्सी नंबर, ठीक है, और कुछ ऐसे होते हैं जो भैया बोलते हैं भैया बस पास करा दो और कुछ ज़रूरत ही नहीं है अपने को। तो अगर जिनको पास होना है या फिर ठीक ठाक नंबर लेने हैं, जिनको कोई आइडिया नहीं है, तो उनको किस चीज़ पे ध्यान देना है। पहली बात, एमसीक्यूज़ को गलती से भी छोड़ मत देना, और एमसीक्यूज़ पढ़ना इतना इजी रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपको बस करना क्या है, आपको सिर्फ चैप्टर की स्टोरी का आइडिया होना चाहिए। ज़्यादा डीपली क्वेश्चंस नहीं आते एमसीक्यूज़ में। एमसीक्यूज़ में खास तौर पे अगर कोई चैप्टर है उसमें जो रिश्तेदारी होती है, ठीक है, रिश्तेदारियों के बेस पे क्वेश्चन आते हैं कि, या फिर उनका जो है जो कैरेक्टर्स दिए होते हैं उनका नाम, उनका कुछ और नाम से बुलाया जाता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादातर जनरल तौर पे पूछे जाते हैं। उसके अलावा कुछ बेसिक क्वेश्चन होते हैं जिनको आप कर लोगे, और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका आपको आइडिया नहीं होता, तो वो तो आपके साथ ही सगे संबंधियों को भी नहीं होगा जो आपके साइड में बैठे होंगे, ठीक है, वो देख लेना आप। बाकी एमसीक्यू पे अच्छा ध्यान रखना। उसके अलावा जो है कवि परिचय, ये बहुत ईजी होता है कवि परिचय। देखो चार नंबर का आ रहा है, चार नंबर जो है इतने ईजिली मिल जाएंगे आपको। आपको क्या करना होता है, देखो एक तो आप जो है सामान्य जीवन परिचय लिखते हैं, नॉर्मल उसकी लाइफ में क्या क्या हुआ, उसके बाद में उसकी रचनाएँ लिखते हैं कि ये ये इसने रचा, दो चार या, दो चार याद रख लेना, ज़्यादा मत रखना। और सामान्य जीवन परिचय में भी ज़्यादा बकवास याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इसका जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, मृत्यु हो गई है तो मृत्यु कब हुई, बस इतना सब पढ़ लेना। और पढ़ाई अगर याद रहे तो मोटी मोटी सी याद कर लेना कि हाँ इसने यहाँ तक की पढ़ाई करी हुई है। उसके अलावा जो आपको रचनाएं लिखनी है, रचनाओं के बेसिस पे देखो ये जो पोर्शन अगर आप बनाते हो ना, बिना पोर्शन के आप ऐसे अंधों की तरह भरते जाओगे ना तो आपको पता लगे चार में से दो ही नंबर मिले। आपको पॉइंट बना लेना है, सामान्य जीवन परिचय, रचनाएं, उसके बाद में इसकी भाषा शैली। भाषा शैली तो वही है, अगर आपको चैप्टर याद आ गया, लेखक याद आ गया तो आपको पता है चैप्टर कैसा है, हिंदी का बेसिक है हिंदी, तो आपको जो है हिंदी में मतलब इसकी भाषा शैली आप समझ जाओगे, सरल सहज है, खड़ी बोली है, ये तो इजीली बना लोगे आप, ठीक है ना, भाषा शैली। तो ये तीन पॉइंट तो खास तौर पे आपको बनाए हैं, बनाने ही बनाने हैं, ठीक है। अगर आप एक्स्ट्रा पॉइंट भी ऐड कर सकते हैं आप चाहो तो, बट ये तीन पॉइंट है जो कि मैंडेटरी रहते हैं बनाने आपके, ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखना। उसके अलावा भी एक दो पॉइंट हैं जो बना सकते हो आप, वो डिपेंड करता है, बट ये तीन चीज़ें ज़रूर याद रखना। उसके अलावा जो है यहाँ पे प्रश्न उत्तर, प्रश्न उत्तर के अंदर जो जितना पूछा जाता है उतना लिखना है। अगर देखो यहाँ पे दो मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है, दो मार्क्स के क्वेश्चन में आप कितना सोच रहे हो कि यहाँ से लगने लिखने लगे, यहाँ पहुँच गए, फिर अगली लाइन लिखी, ये भर दी, भैया दो नंबर आने चाहिए, राइटर चेकर मेरे को दो नंबर दे देना पक्कम पक्का, स्कूल वालों को ही चेक करने वैसे तो फिर भी उम्मीद करते हो आपकी अच्छा नंबर स्कोर करे, तो एक्चुअल में इतना सारा लिखने की जरूरत नहीं होती दो मार्क्स में। दो मार्क्स में आपको सफिशिएंटली दो ही लाइनें लिखनी होती है, जो जो क्वेश्चन में पूछा जाता है बस उतना लिख दो, काम चल जाएगा आपका। तो यही सारा कुछ आपको आइडिया देना था। बाकी आपके लिए कुछ चीज़ें हैं, लाइक आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए ना, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कोशिश करूँगा मैं वीडियो आपको प्रोवाइड कर दी जाए इसी चैनल पे। अगर वीडियो नहीं आ पाती है टाइम से, एग्जाम क्लोज है आपके, तो आपको जो है वेबसाइट पे चले जाना है C C L chapter dot com, ठीक है, ये याद रख लेना। वेबसाइट पे जाओगे तो वेबसाइट पे आपको सारा डाटा मिल जाएगा। ऑलमोस्ट हमने खुद ही डिज़ाइन करी है, खुद ही वहाँ पे कंटेंट भर रहे हैं हम, तो वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे हुए मिल जाएंगे, याद कर लेना। वो एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि पेपरों में से उठा उठा के भरे गए हैं वो क्वेश्चन, तो अच्छे से उनको याद कर लेना। और हाँ, सिलेबस का ज़रूर ध्यान रखना कि उसमें क्या कर रखा है हमने, chapter wise डाल रखे हैं, तो chapter wise ना करो आप, तो उसके कंपैरिजन में आप क्या कर सकते हो कि सिलेबस का पता कर लेना पहले तो कि सिलेबस क्या क्या है। सिलेबस भी आपको इसी वेबसाइट पे मिल जाए, सारा डाटा मिलेगा। पेपर अगर चाहिए, कुछ पेपर हैं हमारे पास में मिले थे जो कि हमको इलेवंथ क्लास के, तो वो पेपर्स आपको मिल जाएंगे वेबसाइट के ऊपर। उसके अलावा सिलेबस मिल जाएगा आपको सारे सब्जेक्ट का, आपके जो भी बेसिक सब्जेक्ट्स हैं उनके हिसाब से, तो वो सारी चीज़ें जो आपको वेबसाइट पे मिलेगी, वहाँ पे जाके आपको काम की चीज़ें मिलेंगी, तो वहाँ पे ज़रूर ज़रूर से चले जाना। और बाकी Paper Pattern आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से आपको अटेन करना है, पेपर को किस तरीके से सोल्व करना है, और ख़ास तौर पे एमसीक्यूज़ को ज़रूर ध्यान रखना। अगर गाइड में एमसीक्यूज़ है, देखो एक चीज़ ध्यान रखना, हमने जो है मतलब ऑब्जर्व किया है गाइड के बेसिस में, आपके पास में या तो एमबीडी की गाइड होगी, है ना, या फिर दीपक की गाइड होगी, या फिर स्टूडेंट की गाइड होगी, ये ऐसी गाइडें हैं बेसिक तौर पे। तो हमने खास तौर पे एक चीज़ नोटिस करी है कि इनके अंदर जो क्वेश्चंस हैं वो अपडेट नहीं करे जाते, मतलब बहुत पुराने क्वेश्चन हैं। और अभी हम देख रहे थे दो हज़ार मतलब इसका ट्वेल्थ क्लास के पेपर देख रहे थे, उनके लिए गाइड वगैरह में से एमसीक्यू चेक करें कौन कौन से आते हैं, क्योंकि अभी क्वेश्चन तो हमें मिल गए थे पेपरों में से उठाए थे हमने। तो जब हमने एमसीक्यूज़ वगैरह चेक करे तो लिटरली उनमें से एक आध एमसीक्यू मिला है, पूरी बुक मतलब चालीस एमसीक्यू रटो मिल रहा है एक। तो ऐसे ऐसे केसेस हमको देखने को मिले हैं और कुछ बहुत सारी गड़बड़ियाँ भी होती हैं एमसीक्यूज़ में, तो उस चीज़ का ध्यान रखना, कहीं आप गलत आंसर रटते रहो और पता लगे पेपर में आए ही नहीं। तो उससे अच्छा क्या रहेगा कि क्वेश्चन आंसर पढ़ लेना।
ज़्यादातर जो क्वेश्चंस है ना एमसीक्यूज़ के, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं आपको पता लग जाता है कि इंपॉर्टेंट यही है इस चैप्टर में से, तो वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर से ही पूछ लिए जाते हैं ज़्यादातर एमसीक्यूज़। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, तो उस तरीके से आप अच्छे से प्रिपेयर कर पाओगे एमसीक्यूज़ को। इस तरीके से अगर गाइडों में जाओगे और एमसीक्यू तैयार करोगे तो इस तरीके से आप इनको तैयार नहीं कर पाओगे फास्टली। फास्टली तैयार करने का एक ही तरीका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ लो, समझ लो और उसके बाद में आपको आइडिया लग जाएगा। बाकी चैप्टर पढ़ा हुआ है तो बहुत ही अच्छी बात है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो बना देता हूँ यार, है ना। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।